दोस्तों इस बार अगर हम देखते हैं तो मोटोरोला ने कंपटीशन को पूरी तरह से किल कर दिया। हमें अभी अंडर 15,000 जो भी फ़ोन मिल रहे हैं उनको देखते हुए मैं आपको ये बात बोल सकता हूँ कि moto g40 एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। बस कुछ बातें हैं जो आपको माइंड में रख के चलना होगा ये फ़ोन परचेज करते हुए। देखो यार, सबसे अच्छी बात यह है कि प्राइस कम रखने के लिए परफॉर्मेंस के साथ यहाँ पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया। इस फ़ोन में है स्नैपड्रैगन 732G। चाहे आपको गेमिंग करनी है या फिर आपका नॉर्मल यूज़ है, हर तरफ से आपको यहाँ पर एक्सपीरियंस कमाल का होने वाला है इस फ़ोन में। इसका रीज़न है एक तो ये प्रोसेसर, दूसरा इस फ़ोन का डिस्प्ले। यहाँ पर आपको मिलता है IPS LCD panel 120 hertz refresh rate के साथ। ये मुझे अच्छा लगा, मोटोरोला फाइनली शिफ्ट हो चुका है हाई रिफ्रेश रेट में, वो भी ऐसी प्राइसिंग पे। साथ में HDR10+ का सपोर्ट भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। इस फोन का जो बेस वेरिएंट है वो आता है 14,000 में और आपको इस पे 1,000 का ऑफ दिया जा रहा है ICICI bank का कार्ड यूज़ करने पे, तो 13,000 का आप ये फ़ोन परचेज कर पाएंगे, जो कि मैं कह सकता हूँ बेस्ट प्राइस है इस फ़ोन का। जो भी आपको फ़ोन मिल रहे हैं सेम प्राइस पर अगर आप उनसे कंपेयर करते हैं तो काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर ऐसी हैं जो कि बहुत ही यूनिक हैं इस प्राइस के हिसाब से। एक तो मैं बता ही चुका हूँ 732G और साथ में 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। ये कॉम्बिनेशन अपने आप में एक कमाल का कॉम्बिनेशन है अंडर 15,000 को देखते हुए, ये मैं आपको बोल रहा हूँ। इसके अलावा यहाँ पर प्लस पॉइंट है, आपको यहाँ पर इस बार सिक्योरिटी भी दी गई है। बिजनेस ग्रेड सिक्योरिटी इस फोन में आपको मिलती है जो कि हार्डवेयर लेवल पे काम करती है। ये एक मैं कह सकता हूँ बहुत ही बड़ा प्लस पॉइंट है, because अब से पहले जो भी फ़ोन मिलते थे हमें मोटोरोला के, वहाँ पर इस तरह की अलग से सिक्योरिटी आपको नहीं दी जाती थी। सिक्योरिटी के लिए सिर्फ एक ऑप्शन था हमारे पास नोक सिक्योरिटी का, जो कि हमें मिलती है सैमसंग के स्मार्टफोन में। अब आपके पास एक और ऑप्शन आ चुका है बजट में अच्छी सिक्योरिटी के लिए। 4 लेयर सिक्योरिटी यहाँ पर आपको दी जाती है। बाकी एक बार फ़ोन हाथ में आने दो, फिर मैं आपको बताऊंगा टेस्ट करके कि एक्चुअल में ये सिक्योरिटी किस तरह से काम कर रही है इस फ़ोन में। ये तो मैं आपको कह सकता हूँ जो आपको सेम प्राइस पे रियलमी UI या फिर MIUI मिलता है, उससे अगर आप कंपेयर करेंगे तो ये आपको बहुत ही सिक्योर मिलने वाला है मोटोरोला का G40। और दोस्तों मुझे बताना कमेंट्स में कि आपको moto g40 price के हिसाब से कैसा लग रहा है, और मैंने कमेंट पिन किया हुआ है, आंसर जरूर देना कमेंट का। और डिस्क्रिप्शन भी चेक कर लेना, कुछ GIVEAWAY चल रहे हैं जिनका मैं जल्दी रिजल्ट आपको देने वाला हूँ, वहाँ भी जाकर आप पार्टिसिपेट कर लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया तो। आप पार्टिसिपेट करो, लाइक करो, Subscribe करो, Share करो। हम आगे बढ़ते हैं वीडियो में। आज मैं टारगेट रख रहा हूँ 1000 कमेंट्स और 5000 लाइक्स का, जो कि मुझे पता है आप जल्दी से पूरा कर देंगे। एक तो अलग से सिक्योरिटी आपको दी गई है, दूसरा यहाँ पर आपको मिलता है सुपर क्लीन इंटरफेस, कोई एड्स का पंगा नहीं है और कोई ब्लोटर का पंगा यहाँ पर आपको नहीं मिलता। और कस्टमाइजेशन के सभी जरूरी ऑप्शंस इस फोन में अवेलेबल हैं। और मैं ये ऑलरेडी यूज़ कर चुका हूँ मोटोरोला वन फ्यूजन प्लस में। आपको पता ही है वो टॉप क्लास का फ़ोन था उस टाइम अपने प्राइस सेगमेंट में। अब तो प्राइसिंग और भी कम हो चुकी है। वो फ़ोन लॉन्च हुआ था 17-18 थाउजेंड के आसपास की रेंज में। उस फ़ोन में भी सबसे बड़ा प्लस पॉइंट था उस फ़ोन का डिस्प्ले और यूज़र इंटरफेस। यहाँ पर भी ये प्लस पॉइंट है प्राइस के हिसाब से। अगर मैं स्टोरेज स्पीड की बात करता हूँ तो यहाँ पर है UMCP storage, जिसको आप कंपेयर कर सकते हैं UFS 2 के साथ। तो यहाँ पर भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, ये भी काफ़ी सही है प्राइस के हिसाब से। जब आप यहाँ पर एप्लीकेशन लोड करोगे तो वो बहुत ही फास्ट लोड हो जाएगी, और अगर आप फ़ोन में वीडियो रेंडरिंग करते हैं तो भी आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिल जाएंगे because of fast storage. बाकी बैटरी भी इस फ़ोन का एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी है, ट्वेंटी वोट फास्ट चार्जिंग आपको दी गई है, तो ट्वेंटी वोट का टर्बो चार्जर बॉक्स में ही आपको मिल जाएगा। तो बैटरी तो बड़ी है और बैटरी बैकअप भी कमाल का आपको मिलता है यहाँ पर। एक तो इसका इंटरफेस काफ़ी ज़्यादा पावर एफिशिएंट रहेगा, बैटरी ये कम कंज्यूम करेगा। मैं ये पहले टेस्ट कर चुका हूँ तभी मैं आपको इतनी बात बोल रहा हूँ। मोटो जी फाइव जी हो या फिर मोटोरोला वन फ्यूजन प्लस हो, ऐसे मैंने कई फ़ोन टेस्ट करे हैं मोटोरोला के जहाँ पर मैंने ये चीज़ देखी है, इनका जो इंटरफेस है वो बैटरी को कम कंज्यूम करता है। और अब तो जो प्रोसेसर आपको मिल रहा है वो भी अच्छा है, पावर एफिशिएंट है। और कॉल क्वालिटी की बात की जाए तो यहाँ पर आपको कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट मिल जाएगा, साथ में फिंगरप्रिंट स्कैनर बैक साइड पे आपको दे रखा है। जो मोटोरोला का लोगो है यहीं पे आपको मिलता है फिंगरप्रिंट स्कैनर। रियर में आपको मिल जाएगा triple camera setup sixty four plus eight plus two megapixel और फ्रंट में है सिक्सटीन मेगापिक्सल का सेंसर। कैमरा देखो यार, ऑन पेपर देखकर जज करना मुझे लगता है बिल्कुल भी सही नहीं होगा। थोड़ा आप वेट कीजिए, मैं आपके लिए वीडियो लाऊंगा इस फोन की। जैसे ही फोन की सेल स्टार्ट हो जाएगी आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी। अगर मैं एक बड़े वाली प्रॉब्लम की बात करता हूँ तो यहाँ पर आपको मिल रहा है हाइब्रिड सिम स्लॉट, या तो आप डुअल सिम लगा सकते हो या एक सिम में एक एसडी कार्ड। अगर आप इसका तेरह चौदह हज़ार वाला वेरिएंट लेते हैं तब ये दिक्कत आपको हो सकती है, क्योंकि वहाँ पर है सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज। यहाँ मैं कहूँगा ट्रिपल स्लॉट इस फोन में होना चाहिए था। दो फोन लॉन्च हुए हैं, एक तो है मोटो जी फोर्टी और दूसरा है मोटो जी सिक्सटी। इन दोनों में आपको दो ही डिफरेंस देखने को मिलेंगे। एक तो डिफरेंस है कैमरा का, जो मोटो जी सिक्सटी है उसमें आपको रियर में मिलता है प्राइमरी कैमरा 108 मेगापिक्सल का। ये बन चुका है इंडिया में सबसे सस्ता फोन जहां पर आपको मिल रहा है 108 मेगापिक्सल का कैमरा। इस फोन का प्राइस है 18,000। यहाँ भी आपको 1500 का ऑफ भी दिया जा रहा है आईसीआईसीआई बैंक का कार्ड यूज करने पे। तो साढ़े सोलह हज़ार में मुझे लगता है ये भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन बन चुका है इंडियन मार्केट में। और फ्रंट कैमरा भी यहाँ पर है 32 मेगापिक्सल का, जो कि आपको मिलता है मोटो जी फोर्टी में 16 मेगापिक्सल का। इसके अलावा यहाँ पर आपको एनएफसी का सपोर्ट मिल जाएगा, जो कि आपको मोटो जी फोर्टी में नहीं मिल रहा। बस इसके अलावा कोई डिफरेंस नहीं है इन दोनों स्मार्टफोन में। तो मैं आपको ये कहूँगा मोटो जी सिक्सटी की जगह पे अगर आप मोटो जी फोर्टी में इन्वेस्ट करते हैं तो ये सुपर वैल्यू फॉर मनी है। तेरह हज़ार में आपको मिल जाएगा बैंक ऑफर लगाकर। तो ये मैं आपको रिकमेंड करूँगा। अगर मेरे अकॉर्डिंग ये अंडर 15,000 इस टाइम पे बेस्ट स्मार्टफोन बन चुका है। बस ये है कि अगर आपको ऑनलाइन कंटेंट देखना ज़्यादा पसंद है तब आपके लिए एक और ऑप्शन है redmi note 10, क्योंकि यहाँ पर है एमोलेड डिस्प्ले, जो कि आपको इस फ़ोन में नहीं मिल रहा मोटो जी फोर्टी में। तो ये चीज़ आप माइंड में रख के चलना। अगर आपको कंटेंट देखना ज़्यादा पसंद है, गेमिंग आपको नहीं करनी है, तब मैं आपको रिकमेंड करूँगा Redmi Note 10। Otherwise हर मामले में एक कदम आगे है Moto G40 Redmi Note 10 के कंपैरिजन में। मेन यहाँ पर डिफरेंस आपको मिलेगा एक तो स्पीकर्स में, redmi note 10 में ड्यूअल स्पीकर, moto G40 में सिंगल स्पीकर, और डिस्प्ले में डिफरेंस आपको मिल जाएगा। यहाँ पर है सुपर एमोलेड डिस्प्ले और यहाँ पर है नॉर्मल आईपीएस पैनल, बट यहाँ पर वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, यहाँ पर आपको नॉर्मल सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल रहा है। बाकी दोस्तों प्रोसेसर में भी आपको फर्क देखने को मिल जाएगा। Redmi Note 10 में स्नैपड्रैगन 678, जो कि नॉर्मल यूज़ के लिए तो ठीक है, बट हैवी गेमिंग के लिए ये प्रोसेसर नहीं बना हुआ हैवी यूज़ के लिए। और जो moto g40 है यहाँ पर है स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी टू जी, जहाँ पर आप गेमिंग अच्छी खासी कर पाएंगे प्राइस के हिसाब से, और इंटरफेस भी इसका काफ़ी क्लीन है MIUI के सामने। तो ये कंप्लीट पैकेज है moto G40 और मोटो जी सिक्सटी का। मुझे पैकेज अच्छा लगा और मेरे अकॉर्डिंग moto G40 इस टाइम बेस्ट फोन बन चुका है अंडर 15000। आप बताओ मुझे कमेंट्स में कि आपको ये पैकेज प्राइस के हिसाब से कैसा लगा। मुझे उम्मीद है आपको कुछ हेल्प मिलेगी आज की वीडियो से। अगर आपको हेल्प मिली हो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। Thanks for watching this video.